अलो पीपल वेलकम बैक तो मैं चैनल दवर्दियश । तो कैसे हैं आप सभी और कैसे लग रहे है आप सभी को मेरे वीडियो प्लीन मुझे बताईये अपना फीडबैक दीजे ताखिए मैं ऐसे वीडियो और आप तक लेके आ सकूं तो यह जो मैं बैंकिंग अपडेट पर आपके लिए वीडियो ला रहे हूँ इक कैसे लग रहे हैं आपको प्लीज मुझे फीडबैक दीजिए कॉमें सेक्शन में बताइए लास्ट वीडियो जो मैंने परस्नल लोन पर बनाया उस पर भी अच्छे व्यूज आ रहे हैं प्लीज और ऐसे व्यूज अपने लाते रहे प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि मैं 1000 सब्सक्राइबर का बेंचमार्क पूरा कर पा हूँ तो आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आई हूँ जो कि आपको पता चली रहा होगा नैवी एप के बारे में जी हाँ पिछले वीडियो में मैंने आपको बताये कि क्या क्या डॉक्यमें और कैसे किसे प्रोसेस होता है अगर आप पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया ही था कि पर्सनल लोन लेने के लिए आपको दो तरीके से अवैल कर सकते हैं या तो आप ब्रांच विज अब नवी आप की बात करें तो ये इसका नाम नवी आप इसलिए रखा गया है क्योंकि ये मनला बहुत सारे लोंस ने आज की डेट टक बहुत सारे लोंस ग्रांट कर चुके हैं इसलिए इसका नाम ही नवी आप रख दिया गया है ऐसा नहीं है कि ये से personal loan provide करता है customers को यह other loans भी जैसे home loan भी provide करता है gold loan भी provide करता है mutual funds भी कराता है health insurance भी कराता है सबी facilities आपको नभी आ प्रोवाइट करता है ति क्या आप personal loan की बात करें तो जैसे कि मैंने बताया loan की requirement आज की date में सबी लोगों को पढ़ रही है अपनी जरूरते पूरी करने के लिए या तो उनको कोई चीज या ऐसे asset खरीदने के लिए घर खरीदने के लिए गर की चीजों को खरीदने के लिए अपने education के लिए even लोग personal loan से अपनी जरूरते पूरी कर रहे हैं और यह salary लोगों के लिए बहुत easy पड़ता है क्योंकि वो month लिवाई उसकी EMI भरके अपनी जरूरतों को भी पूरी कर लेते हैं और उनके उपर एकदम से पूरे amount का भार भी नहीं आपता है तो लेट्स स्टार्ट आज की वीडियो से तो निवी आप जैसे की मैंने आपको बताया कि instant personal loan आपको प्रोवाइड करता है इसका rate of interest वेरी करता है 9.9% से और फिर डिपेंड करता है कस्टमर के सिबिल स्कोर पर अगर आप बैंक्स की बात करें तो बैंक्स का rate of interest start, rate of interest start होता है 10% से लेकर 20-25% तक जाता है again it also depends upon the सिबिल स्कोर of the customer कि उसकी repayment history of loan installments कैसी रही है in the past तो यह आप कोई भी जरिये से लोन लेंगे वो आपके सिबिल स्कोर पे ही depend करेगा जो rate of interest है उसके लिए कोई भी variation नहीं रहता आइदर आप online loan ले या तो आप branch के लोग थ्रू भी लोन ले तो now talking about कि branch से अगर loan लेते हैं तो क्या क्या आपको pros and cons होते हैं और online loan लेते हैं तो क्या pros and cons होते हैं दोजों ही तरीकों के और वीडियो के end तक जरूर बने रहेगा ताकि मैं आपको दिखा सकूं आपके थ्रू navigate करके कि कैसे आप process कर सकते हैं अपला loan क्या-क्या requirements होती हैं क्या-क्या steps होते हैं जिसके थ्रू आपको loan instantly आपके account में आभी जाता है ठीक है तो लेट स्टार्ट फर्सली की pros and cons of taking loan through a bank तो एक आपको एक पहले के लोगों का आप कह सकते हैं कि एक online चीजे करने में अभी भी विश्वास नहीं है लोग अभी भी bank जाके अपनी चीजे करना चाते हैं cash deposit हो withdrawal हो check deposit हो even या कुछ भी transfers हो लोग अभी भी bank के थ्रू जाके ही करना पसंद करते हैं तो वो उन लोगों के लिए भी specially और बहुत सारे आज की generation भी लोग पसंद करते हैं कि वो अपने सामने जाके bank के थ्रू ही काम करवाएं चीक है त सब paper process होता है तो आपके पास paper के थ्रू जाके करवाने का यह option आपको होता है जो online इतना मतलब comfortable नहीं होते हैं चीजे करने के लिए ठीक है फिर अगर हम cons की बात करें तो yes it takes more time to avail a loan through a branch or a bank because it takes around 5-10 days अगर हम बात करें loan sanction करवाना है हमें bank के थ्रू bank भी आज कर online process करते हैं loan जो कि आपके तुरंथ हो जाता है तो आप उसके थ्रू भी करवा सकते हैं पर आपको branch visit करनी होगी उसके लिए इसमें यह facility है पहले तो सबसे आपको घर बेटे ही loan sanction हो जाता आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होती है और बहुत यूजर फ्रेंडली आप है इसका इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है आपको कुछ भी करने के लिए आपकी basic details मांगता है यह आपका पैन अधार मांगता है और बाकी details से खुदी फेच कर लेता है अपके पैन कार्ट से स्पेशली चिक है नाओ कोण की बात करें तो यह इसका rate of interest आवोट से थोड़ा सा जाधा होता है in comparison to banks क्योंकि यह वैसे तो rate of interest depend करता है आपके civil score पे बात फिर भी इसका इसलिए वेरी करता है क्योंकि यह online प्लैटफोर्म है जिसके तुरू आप loan ले रहे हैं तो थोड़ा सा यह उस factor को भी consider कर लेता है और कौन्स एक और किसी और कौन्स की बात करें तो इस पर थोड़ा सा आपको की penalty charges भी लगते हैं अगर आप टाइम पे अपनी installment नहीं भर रहे हैं तो चीक है तो कौन्स की हो ग कर सकते हैं क्या इसके process होते है through the app और क्या-क्या details यह app मांगता है तो अब आप हमारी screen पर देख पाएंगे मैंने आप पूरा आपको करके दिखाया है कैसे आप से navigate करके आप अपने account पे loan तो रहे हैं तो देख सकते हैं आप आप अपने mobile phone पे Navi app को download करके आप उसको open करिये तो कुछ ऐसा web page आपके सामने खुल जाएगा यह आपको शो कर रहा है आपको किस तरीकी का loan चाहिए cash loan चाहिए mutual fund चाहिए health insurance चाहिए home loan चाहिए gold चाहिए की यूलिस्टा लॉंचन का कुछ tax saving scheme भी चल रही है चीक है तो personal loan cash loan हम apply कर सकते हैं through this app get up to rupees 20 lakh rupees instantly through this app through this app instant dispersal होता है paperless process होता है flexible emis होती है चीक है तो हम apply now में जाके click करेंगे cash loan के चीक है वो आपसे पूछेगा कि आपका mobile number तो आप अपने mobile number को enter करके manually या through your id जो भी use कर रहे हैं वो आपको ले लेगा आपकी details उसी से fetch कर लेगा चीक है आप login करते time अपने details इसमें name gender date of birth वो सब आप अपनी enter कर सकते हैं चीक है फिर वो यह आपका bank account का details मांगेगा आप अपना जो भी bank account का bank account है इसमें से आप उसमें से select कर सकते हैं चीक है और फिर वो पूछे का कि आप किस तरीके से लेना चाहेंगे तो net banking के थ्रू या OTP के थ्रू चीक है तो आप जो भी आपका bank है आप उसको select कर सकते हैं और आपका PAN card और अधार card का detail जो भी है उसको आप enter करेंगे और फिर आपका यह process आगे continue हो जाएगा इसमें और फिर अगर आप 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 प्रूफ कर देंगे तो instantly your account details will be added to your चीक है आप इसका BGFC bank है आपका user id, customer id, pin, password जो भी है वह आप इसमें add करेंगे और फिर next करने के बाद आपका आपको upload करना होगा आपका PAN card और अधार card का photo और फिर आपका loan उसमें sanction हो जाएगा चीक है कैसा लगा आज का वीडियो आपको प्लीज मुझे comment section में बताईए कि कैसा लगा आपको आज का वीडियो और कैसे लगी आज के यह नए भी आप के बारे में इस details मैंने आपको बताईए प्लीज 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 सपोर्ट केजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब तरिये मेरे चानल को प्लीज अपनों सपोर्ट यह नहीं दिखाए झाँ आपको झाँ खाए